नमस्ते किसान भायो आज बात करते हैं माकोवान सी जो आदामा कमपणी का फंगिसाड इसके बार ने ज्यादा तर किसान भायो ने उप्यल कमपणी का साब फंगिसाड है अपनी फसल में बिमारों से चुटका रपाने के लिए इसका इस्तमल किया होगा इसमें यह वही टेक्निकल है, बात करते हैं अभी इसके लोज की टेक्निकल की काम कैसी करता है, कौनसी बीमारों पर अच्छे तरह से कंट्रल कर लेता है, और फाइनली किमत की भी बात करेंगे, तो बात करते हैं टेक्निकल की, टेक्निकल जो आता है इसमें कार्बन देन्जा कोंट看看 trope Da eben कार्वृं नर्म चीवiddel आजबता है तो सिस्टमेटिक तरह से काम करता है कि वीमारे और या इसे पइली कि पहल rooted बहुत ही अच्छी शांदार रिजल्ट मिलेंगी आपको और साथ इसाथ बिमारे आने के बाद भी आप में इसका इस्तमाल कर सकते हैं हम इसका इस्तमाल सभी फसलों पर स्प्रेंग के लिए छटकाओ कर सकते हैं या ड्रेचिंग भी कर सकते हैं ज्यादा तर धान की फसल में ब्लास्ट अंगूर की फसल में powder milde, downy milde, lip spot टमाटिक फसल में a lip light मुंखली की फसल में टिका, lip spot जल्दी आने वाला जूलसा, लेट आने वाला जूलसा जो आम की फसल में आती है powder milde, anthracnose इतनी फसलों पर हम इसका इस्तमल कर सकते हैं धान, कपास, याबीन, मुफली, टमाटर, प्याज, गोबी, फ्लावर, मिर्च आदी फसलों पर हम इसका इस्तमल कर सकते हैं डोस की बात करोई तो 200 या 250 ग्राम प्रतिय अकड़ का डोस है किमत की बात करें तो 250 ग्राम का प्याग कम सिकम 250 या 270 में आपको मिल जाएगा रिजल्ट की बात करें तो इसका रिजल्ट कम सिकम 12 से 15 दिन तक फसल पर देखने को मिलता है इसके साथ आप कोई भी इंसिक्डिसाइल, वाटरसॉलिबल फर्टिलाइजर या बायूस्टिलेंट टॉनिक भी लेकर स्प्रेंग कर सकते हैं याटकी चटकाओं कर सकते हैं धन्यवाद आप जैकिसन चैनल पर नई हो तो लाइक, शियर, सब्सक्राइब ज़रू किजिए ठैंक्यू